दोस्तों, आज बात करेंगे एक ऐसे लेजेंड के बारे में जिन्होंने कि BODYBUILDING के दुनिया में बहुत ही बड़ा नाम कमाया था, जिनका नाम है Ronnie coleman। आप सभी लोग इनको, इनकी वजह से ही BODYBUILDING को जानते हो, ऐसा भी कह सकते हैं हम लोग। उन्होंने जब अपने बचपन में ये डिसाइड कर लिया था कि इनको बहुत ही बड़े फेमस BODYBUILDER बनना है, तो इनकी जर्नी सुनते हैं एआई से।
Ronnie coleman का बचपन। Ronnie coleman का जन्म 13 मई 1964 को टेक्सास, अमेरिका में हुआ। उनके पिता का नाम जेसी कोलमैन था और वे एक आर्मी अधिकारी थे। Ronnie coleman की एक छोटी बहन भी है। बचपन से ही Ronnie coleman एक प्रभावशाली शरीर बनाने में रुचि रखते थे। उन्होंने विभिन्न खेलों में भी भाग लिया और अपनी शारीरिक क्षमता को निखारा। उन्होंने अपनी पढ़ाई पूरी की और BODYBUILDING करियर की शुरुआत की। Ronnie coleman का बचपन और युवावस्था आर्मी में गुजरी, जहां उन्होंने पुलिस अधिकारी के रूप में काम किया। इस दौरान उन्होंने अपनी शारीरिक स्थिति को और भी मजबूत बनाने के लिए व्यायाम पर ध्यान दिया। वे अनुकरणीय आदर्श बने और लोगों के बीच प्रमुखता प्राप्त की। यहां तक कि Ronnie coleman ने जब BODYBUILDING करियर शुरू की तो वह अपनी पुलिस नौकरी भी जारी रखी। Ronnie coleman एक प्रमुख अमेरिकी BODYBUILDER और पूर्व पुलिस अधिकारी हैं। उनका जन्म 13 मई 1964 को टेक्सास, अमेरिका में हुआ। Ronnie coleman को The King के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि वे BODYBUILDING इतिहास के सबसे महत्वपूर्ण और सफल प्रतियोगी में से एक हैं। Ronnie coleman की BODYBUILDING करियर 1990 के दशक में आरंभ हुई, जब उन्होंने नवाजीवन सिंह गुलियार प्रतियोगिता में प्रथम स्थान हासिल किया। उन्होंने इसके बाद सीरीज ऑफ Mr.olympia शीर्षकों को जीतकर धाव प्रताप किया। वे 1998 से 2005 तक क्रमशः 8 बार Mr.olympia चैंपियन रहे। Ronnie coleman के शरीर को देखकर व्यायाम पेशेवरों ने हैरानी व्यक्त। वजन उठाना। Ronnie coleman ने अपनी BODYBUILDING करियर के दौरान अनेक वजन उठाने के रिकॉर्ड बनाए हैं। उन्होंने लेग प्रेस मशीन पर 2300 पाउंड 1043 किलोग्राम, अपने पूरे शरीर के साथ पुल डाउन मशीन पर 2600 पाउंड 1179 किलोग्राम और लेग प्रेस मशीन पर 1800 पाउंड 816 किलोग्राम का वजन उठाया। विश्व चैंपियन Ronnie coleman ने अन्य कई अंतर्राष्ट्रीय BODYBUILDING प्रतियोगिताओं में शानदार प्रदर्शन किया है। उन्होंने जीम नेविस श्रृंगार प्रतियोगिता, कांडा प्रोटीन श्रृंगार प्रतियोगिता, Nitya F BODYBUILDING championship, grand prix body build.
और ऐसे बहुत सारे BODYBUILDING चैंपियनशिप्स इन्होंने जीते अपनी लाइफ में और BODYBUILDING के किंग बने।